हेलो स्टूडेंट्स, आप सबका फिर से स्वागत है टेंथ क्लास के वीडियो लेक्चर में। हम सेकंड चैप्टर को पढ़ रहे थे जिसका नाम था अम्ल क्षारक एवं लवण। हम चैप्टर को पूरा कंप्लीट कर चुके थे। NCERT के क्वेश्चंस की बारी है, NCERT के क्वेश्चन को करेंगे। है ये क्वेश्चन आपको पेज नंबर चौबीस में मिल जाएगा। ये क्वेश्चन कहता है कि पीतल एवं तांबे के बर्तनों में दही एवं खट्टे पदार्थ को नहीं रखना चाहिए। पहले मैं बच्चों में आपको बता दूं कि दही एवं खट्टे पदार्थों में अम्ल होता है, दुर्बल अम्ल होता है जिसका हम खा सकते हैं, हानिकारक नहीं होगा। जितने भी खट्टे चीज़ होते हैं सब में अम्ल उपस्थित होता है। दही और खट्टे पदार्थ मतलब जैसे अचार हो गया, इनको कभी भी आप पीतल और तांबे के बर्तन में ना रखें, क्योंकि ये अम्ल जो होते हैं पीतल और तांबे से अभिक्रिया कर लेते हैं, रिएक्शन कर जाते हैं और रिएक्शन करने के बाद यौगिक का निर्माण करते हैं। वो जो यौगिक होते हैं वो हार्मफुल होते हैं, पॉइजनस होते हैं, जहरीले होते हैं, और जिन्हें खाने से, क्योंकि जो चीज़ रखोगे दही में तो वो चीज़ पॉइजनस चीज़ जो बनेगी वो भी दही के साथ मिल जाएगा और वो आप उसे खा लोगे और खाने से आपको फूड पॉइजन हो जाएगा बच्चों। तो कभी भी ना रखें, क्योंकि अम्ल पीतल और तांबे से दोनों से क्रिया कर लेता है। ठीक है बच्चों, अगला क्वेश्चन है आपका, धातु के साथ अम्ल की अभिक्रिया होने पर सामान्यतः कौन सी गैस निकलती है, एक उदाहरण सहित समझाइए। धातु, हम सक्रिय धातु लेंगे बच्चों। सक्रिय धातु हमारे पास होते हैं सोडियम और मैग्नीशियम, पोटेशियम, ये बहुत ज़्यादा सक्रिय होते हैं। मैंने सोडियम ले लिया और कैल्शियम ले लिया बच्चों। सोडियम की अभिक्रिया अम्ल से करवानी है। सबसे ईजी अम्ल एच सी एल होगा रिएक्शन करवाने के लिए, तो मैं एच सी एल से रिएक्शन करवा रहा हूँ। एक उदाहरण पूछा था, मैं आपको दो उदाहरण दे रहा हूँ। एन ए की रिएक्शन बच्चों सी एल से होगी, क्योंकि एन ए धातु होने के कारण पॉजिटिव नेचर का होता है और ये सी एल नेगेटिव प्रकृति का होता है, तो एन ए सी एल से जुड़ेगा, एन ए सी एल बना लेगा और एच रह जाएगा, एच लिख देंगे। पृथ्वी में, दुनिया में एच नहीं पाया जाता है, एच टू पाया जाता है, तो हम एच टू लिखेंगे। जो पाया जाता है वही लिखना है, जो नहीं पाया जाता वो कैसे लिख देंगे हम। इसी तरह से कैल्शियम की सी एल से रिएक्शन होगी, सी ए सी एल और एच रह गया, हम एच टू लिख देंगे। इस पर प्लस वन, इस पर माइनस वन कैंसिल हो गया। इस पर टू प्लस का होता है तो टू को हम तिरछा करके ये लिख देंगे। सोडियम क्लोराइड कैल्शियम क्लोराइड बन जाता है, ये हाइड्रोजन गैस बन के बाहर निकल जाती है। तो आपने देखा कौन सी गैस बाहर निकलती है, हाइड्रोजन गैस बाहर निकल जाती है। तो इसको अभिक्रिया का आंसर है, मतलब इस क्वेश्चन का आंसर है कि निकलने वाली गैस का नाम हाइड्रोजन है। ये जो हाइड्रोजन गैस है, इस हाइड्रोजन गैस का परीक्षण भी कर सकते हैं। जैसे ही आपके पास एक परखनली है, परखनली में आप एच सी एल रख दीजिए पहले से। अब इसमें से आप सोडियम का टुकड़ा जैसे डालेंगे तो हाइड्रोजन गैस बननी शुरू हो जाएगी, वो हाइड्रोजन गैस बाहर निकलेगी। आप इसके ऊपर अंगूठा रख दीजिए, हाइड्रोजन गैस बाहर नहीं निकल पाएगी। अब इसके ऊपर आप एक जलती हुई माचिस की तीली जैसी लेकर जाएंगे और अंगूठा हटा देंगे तो एक साउंड उत्पन्न होगा, ध्वनि उत्पन्न होगी, पप साउंड उत्पन्न होगा, ठीक है। और ये पप साउंड ये इंडिकेट करेगा, संकेत करेगा कि वहाँ पर हाइड्रोजन गैस है, क्योंकि हाइड्रोजन गैस ही उस प्रकार की विशेष प्रकार की ध्वनि को उत्पन्न करता है। ये टेस्ट हो गया, हाइड्रोजन का टेस्ट हो गया बच्चों। हाइड्रोजन कैसे चेक करते हैं कि कहाँ बांस परखनली में हाइड्रोजन गैस उपस्थित है नहीं है। वहाँ पर आप एक जलती हुई तीली को लेकर जाइए और एक साउंड उत्पन्न होगा, विशेष प्रकार का साउंड, पप साउंड होता है बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये क्वेश्चन है, कोई धातु यौगिक ए हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया करता है, मतलब कोई ए है धातु, वो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एच सी एल से अभिक्रिया करता है तो बुदबुदाहट उत्पन्न होती है। इससे उत्पन्न गैस, मतलब ये जो उत्पन्न होगा कुछ ना कुछ एक गैस उत्पन्न होगी, उत्पन्न गैस जलती मोमबत्ती को बुझा देती है। यदि उत्पन्न यौगिक में से एक कैल्शियम क्लोराइड है तो इसमें जो एक, इसका मतलब दो चीज़ें उत्पन्न हुई है बच्चों, एक यौगिक है और एक गैस है। वो यौगिक जो है वो कैल्शियम क्लोराइड है उनमें से, तो एक कैल्शियम क्लोराइड है, दूसरी गैस कौन सी होगी, इस अभिक्रिया के लिए संतुलित समीकरण भी लिखनी है। देखिए बच्चों, को दूसरी अभिक्रिया, दूसरी गैस कौन सी होगी, वो तो हाइड्रोजन होगी ना, क्योंकि इस साइड में हाइड्रोजन है तो इस साइड में भी हाइड्रोजन होना चाहिए, हाइड्रोजन गैस होगी। अब बात आ रही ये क्या है, ए ए आप देख सकते हैं ऊपर वाली अभिक्रिया के अनुसार सेम रिएक्शन लिखी ही नहीं लिखी है मैंने, एच टू इत्तेफाक से सेम रिएक्शन लिख दी है मैंने, C L two H C L, तो इसका मतलब ए क्या है हमारा, कैल्शियम है। तो आप जब रिएक्शन लिखेंगे पेपर में तो आपको ये वाली रिएक्शन लिखनी होगी पेपर में, ठीक है बच्चों। Calcium plus H C L that gives C A C L two plus H two. ये जो हाइड्रोजन गैस है, हाइड्रोजन गैस में जैसे जलती मोमबत्ती लेकर जाएंगे पप साउंड देगा और जो जलती मोमबत्ती होती है वो बुझ जाएगी। जलती मोमबत्ती लेकर जाएं या माचिस की तीली लेकर जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये क्वेश्चन आपको पेज नंबर सत्ताईस में मिल जाएगा। ये क्वेश्चन क्या रहा है कि H C L H N O three आदि जलीय विलयन में अम्लीय अभिलक्षण क्यों प्रदर्शित करते हैं, जबकि अल्कोहल एवं ग्लूकोज जैसे यौगिकों के विलयन में अम्लीयता के लक्षण प्रदर्शित नहीं होते। मतलब कहने का है उनका कि H C L H N O three अम्लीय गुण प्रदर्शित करते हैं, लेकिन अल्कोहल और जो ग्लूकोज होता है वो अम्लीय गुण प्रदर्शित नहीं करता है। मैं आपको पहले बता दूं, जिनमें एच होता है वो अम्लीय गुण प्रदर्शित करते हैं, मतलब एच होता नहीं है, मतलब एच देता है जो जलीय विलयन में, वो अम्लीय गुण प्रदर्शित करते हैं। इस बात को ध्यान रखिएगा, जो जल में एच प्लस देगा घोलने पर वही अम्लीय होगा। जैसे एच सी एल है, एच सी एल जल में घुलकर H प्लस में टूट जाता है और सी एल माइनस में टूट जाता है, आयनित हो जाता है बच्चों। H प्लस दिया तो इसका मतलब ये अम्लीय है। एच एन ओ थ्री इसे जल में घोलते हैं, घुल जाता है, लेकिन आयनों में भी टूट जाता है, H प्लस और एन ओ थ्री माइनस। ठीक है बच्चों, ये टूट गया, ये आयनों में इसने भी H प्लस दिया, उसने भी H प्लस दिया, तो इसका मतलब दोनों ही अम्लीय प्रकृति को प्रदर्शित करेंगे। जबकि अल्कोहल का फॉर्मूला होता है C two H five O H और ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है C six H twelve O six. ये दोनों जल में घोलने पर आयनित नहीं होते, इनका आयनीकरण नहीं होता। ये H प्लस नहीं देते, ना ये देता है ना ये देता है। H उपस्थित तो होता है लेकिन ये H प्लस नहीं देते। ठीक है बच्चों, क्योंकि ऐसा होता है कि ये आयनिक प्रकृति के होते हैं, ये आयनिक प्रकृति के नहीं होते, ये संसंयोजक प्रकृति के होते हैं, संसंयोजक बंध पाया जाता है, इनमें आयनिक बंध पाया जाता है, पोलराइजेशन पाया जाता है, कई सारे इफेक्ट काम करते हैं कि ये इस कारण ये आयनों में टूट जाता है। बस आपको इतना याद रखना है कि ये आयनों में टूट जाते हैं, जबकि आयनों में टूटते नहीं, आयनित नहीं होते, H प्लस नहीं देते, इस कारण ये अम्लीयता के लक्षण को प्रदर्शित नहीं करते, ये अम्लीयता के लक्षण को प्रदर्शित करते हैं। H C L, H N O three आदि जलीय विलयन में आयनित होकर H प्लस आयन देते हैं, इस कारण ये अम्लीय अभिलक्षण प्रदर्शित करते हैं। जबकि अल्कोहल तथा ग्लूकोज आयनित नहीं होते, H प्लस आयन नहीं देते, इस कारण ये जलीय विलयन में अम्लीयता के अभिलक्षण को प्रदर्शित नहीं कर पाते। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है, अम्ल का जलीय विलयन क्यों वैद्युत का चालन करता है? इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपने एक कंटेनर में अम्ल डाल दिया और उसमें जल मिला दिया, ठीक है बच्चों, अब इसमें आपने दो इलेक्ट्रोड लगा दिए और इसमें बैटरी कनेक्ट कर दिया और ये बल्ब लगा दिया, तो जो बल्ब है आपका, बल्ब बल्ब जलने लग जाता है, हम्म, स्टार्ट कर देता है, जलना स्टार्ट कर देता है। अगर ये अम्ल नहीं होता, सिर्फ पानी होता, जल उपस्थित होता, तो आपका जो बल्ब है वो ग्लो नहीं करता, बल्ब ग्लो करना बंद कर देता है। बंद क्या मतलब स्टार्ट ही नहीं होता, ग्लो ही नहीं करता, जलता ही नहीं। लेकिन अम्ल की उपस्थिति में ये बल्ब ग्लो करना स्टार्ट कर देता है, जलना स्टार्ट कर देता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि कोई भी अम्ल आयनित हो जाता है जल में टूटकर, जैसे एच सी एल हो गया, एच एन ओ थ्री हो गया और H two S O four हो गया, ये सब हैं, ये अम्ल जल में घुलकर आयंस में टूट जाते हैं। आयंस देता है, ये भी आयंस देगा, जैसे मैं पहले बता चुका था, ये आयन देगा, ये टू एच प्लस देता है और S O four two minus देता है। आयंस उपस्थित होने के कारण ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होना शुरू हो जाती है, इलेक्ट्रिसिटी बहनी शुरू हो जाती है, क्योंकि आयन ही आवेश को एक जगह से दूसरे जगह पर लेकर जाती हैं। जो आयंस होते हैं, धनात्मक आयन और ऋणात्मक आयन, यही आवेश को एक जगह से दूसरी जगह पर लेकर जाते हैं, इन्हीं के कारण वैद्युत धारा प्रवाहित होती है। तो वैद्युत धारा प्रवाह का कारण क्या है? जलीय विलयन में आयन होते हैं और ये आयन दे देते हैं, इस कारण इनका जो विलयन होता है वो वैद्युत का चालन करता है।
थर्ड क्वेश्चन है, शुष्क हाइड्रोक्लोरिक गैस शुष्क लिटमस पत्र के रंग को क्यों नहीं बदलता? मतलब हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के पास जब आप सूखा हुआ लिटमस पेपर लेकर जाएंगे तो उसके रंग में कोई परिवर्तन नहीं होता। Litmus paper blue litmus paper लेकर जाया जाता है तो उसका जो ब्लू रंग है वो लाल में परिवर्तित नहीं होता। लेकिन अगर यही अगर लिटमस पेपर आपका गीला होता है तो गीला लिटमस पेपर की उपस्थिति में ये तो ये जो ब्लू लिटमस पेपर होता है ये आपका लाल हो जाता है। ठीक है बच्चों, कैसा होता, क्यों होता है समझते हैं। क्योंकि ये जो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल शुष्क अवस्था में है, इस कारण ये आयनों में तो टूटेगा नहीं, H प्लस देगा नहीं, और H प्लस नहीं होगा तो अम्लीय लक्षण को प्रदर्शित नहीं करेगा। और H प्लस के कारण ही तो वो जो हमारा जो लिटमस पेपर था, ब्लू लिटमस पेपर, वो लाल में परिवर्तित होता था। और H प्लस आयन ही नहीं है, शुष्क हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है, वो H प्लस आयन नहीं देगा, जिसके कारण वो अम-, अम्लीय लक्षण को प्रदर्शित नहीं करेगा और जो हमारा नीला लिटमस पेपर है वो लाल में परिवर्तित नहीं होगा। लेकिन जैसे ही आप वो लिटमस पेपर को डुबो के लाएंगे, पानी में डुबो के लाएंगे, पानी मिल जाएगा, उसमें पानी उपस्थित हो जाएगा। अब उस भीगे हुए लिटमस पेपर को उस गैस के पास लेकर जाओगे, शुष्क गैस के पास लेकर जाओगे, तो जो एच सी एल गैस है वो टूट जाएगा। जैसे बताया यहाँ पर एच सी एल गैस टूट जाएगा H प्लस में और सी एल माइनस में, मतलब आयन दे देगा, H प्लस आयन दे देगा। H प्लस आयन की उपस्थिति में अम्लीय गुण प्रदर्शित करना करता है, तो H प्लस के कारण जो लिटमस पेपर है, ब्लू लिटमस पेपर, वो आपका लाल हो जाएगा। ठीक, यहाँ लिख दे रहे हैं हम इसका आंसर। अगला क्वेश्चन है, अम्लों को तनुकृत करते समय ये क्यों अनुशासित किया जाता है कि अम्ल को जल में मिलाना चाहिए, ना कि जल को अम्ल में? सिंपल सा क्वेश्चन है बच्चों, परेशान मत होइए, क्वेश्चन को पहले समझते हैं। वो कह रहे हैं अम्ल को तनुकृत करना, अम्ल को तनुकृत करने का मतलब अम्ल में पानी मिलाना। तो अम्ल को पानी मिलाते समय इस बात का ध्यान रखना चाहिए बच्चों, क्या करना है कि जैसे ये वाटर लीजिए आप पहले कंटेनर में, वाटर पानी जल, अब इसमें बूंद बूंद करके इसकी दीवारों की सहायता से बूंद बूंद करके इसमें आप अम्ल मिलाइए, धीरे धीरे करके अम्ल मिलाइए। तो ऐसा होगा कि अम्ल जैसे पानी के अंदर पहुंचेगा ऊष्मा उत्पन्न करेगा, और जो ऊष्मा होगी ये पानी उसे अवशोषित कर लेगा और आपको नुकसान नहीं होगा। लेकिन अगर आपने उल्टा कर दिया, गलती से ये कर दिया कि अगर ये अम्ल ले लिया आपने, एसिड ले लिया, अम्ल ले लिया, अब इसमें अगर आपने पानी मिलाना शुरू कर दिया, चाहे वो धीरे धीरे ही क्यों ना मिलाया हो, आप इसमें पानी मिलाएंगे तो जो पानी, जैसे पानी की अगर एक बूंद भी इसके अंदर पहुंचेगी ना, ऊष्मा उत्पन्न, बहुत ज़्यादा ऊष्मा उत्पन्न होगी, यहाँ पे भी ज़्यादा ऊष्मा उत्पन्न होती है, लेकिन ये जो उत्पन्न, यहाँ जो ऊष्मा उत्पन्न होगी वो ऊष्मा ये एसिड अवशोषित नहीं करेगा और अवशोषित ऊष्मा नहीं करेगा, धीरे धीरे और पानी आता जाएगा और ऊष्मा बढ़ती जाएगी और पानी ये जो एसिड है उस उस ऊष्मा को अवशोषित बिल्कुल नहीं करेगा। और ये जो परखनली है गर्म हो जाएगी और गर्म हो जाने के बाद ये इस परखनली का टूट टूट भी सकता है, आपके हाथ में भी आ सकता है ये एसिड। या हो सकता है कि भाप, जो भाप उत्पन्न होगी, जो पानी पहुंचेगा ना, पहुँचे, पहुँचने से वो जो पानी भाप में बदल जाएगा, क्योंकि ऊष्मा भाप में बदल देगा उस पानी को, और भाप के साथ ये एसिड भी ऊपर की ओर उठेगा और आपके चेहरे को नुकसान पहुँचा सकता है। तो हमें ये काम करना है। इस काम में क्या बताया जाता है, आपको अनुशासित किया जाता है कि पानी में, जल में अम्ल को धीरे धीरे मिलाना चाहिए, क्योंकि इस क्रिया से बहुत ज़्यादा ऊष्मा उत्पन्न होती है और ऊष्मा जो उत्पन्न होती है वो जो पानी होता है उस पानी, उस ऊष्मा को अवशोषित कर लेता है, जिससे कोई नुकसान नहीं होता।